हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे फ्रेज रिप्लेसमेंट के कुछ क्वेश्चन और इसमें कुछ फिलर्स के क्वेश्चन भी मैंने लिए हैं और ये सारे क्वेश्चन बैंक पीओ और क्लर्क एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। चलिए देखते हैं इन क्वेश्चंस को। देखिए, ये नए पैटर्न के क्वेश्चंस हैं। इसमें एक फ्रेजल वर्ब ऊपर दिया है डू अवे विथ, ठीक है। तो किस किस सेंटेंस में इसको सही तरीके से यूज़ किया गया है आ, वो आपको देखना है और उसके अकॉर्डिंग फिर आंसर आपको लगाना है। तो डू अवे विथ का मतलब क्या है? डू अवे विथ का मतलब होता है कि किसी चीज़ को रिमूव कर देना, ख़त्म कर देना, ठीक है। उसको जैसे आप इंग्लिश में बोलते हैं गेट रिड ऑफ समथिंग, किसी चीज़ से छुटकारा पाना, उसको हम बोलते हैं डू अवे विथ। तो यहाँ पर एक सेंटेंस है, he wanted to do away with his boring daily routine. वह अपने डेली बोरिंग रूटीन से छुटकारा पाना चाहता था, ठीक है। तो ये सेंटेंस सही है, मतलब यहाँ पर डू अवे विथ का सही तरीके से यूज हुआ है। तो जो जो सेंटेंस में इसका प्रयोग सही तरीके से हुआ है वो वो सेंटेंस आपको पिक करने हैं और उसके अकॉर्डिंग इसका आंसर आपको निकालना है। As the people of the locality want to do away with the water logging on the roads, मतलब उस लोकेलिटी के जो लोग थे वो वाटर लॉगिंग, जो पानी जमा हो जाता है, उससे छुटकारा पाना चाहते थे। तो ये भी सेंटेंस सही है आपका। नेक्स्ट देखते हैं, they want to do away with the business because it needs huge investment every month. वो इस बिजनेस से छुटकारा पाना चाहते हैं क्योंकि इस बिजनेस में काफ़ी सारा इन्वेस्टमेंट हर महीने लगता है। तो ये सेंटेंस भी आपका सही है। इसको देखते हैं, if we are planning to celebrate his success we should do away, नहीं, इसमें विद नहीं है, तो ये सेंटेंस आपका गलत हो गया, यानी फर्स्ट सेकंड और थर्ड सेंटेंस आपके सही हैं, ठीक है। फर्स्ट सेकंड और थर्ड का इसमें ऑप्शन नहीं है, इसमें एक ऑप्शन दिया है ऑल एक्सेप्ट फोर्थ, ठीक है। तो फर्स्ट सेकंड थर्ड का ऑप्शन नहीं है, लेकिन ऑल एक्सेप्ट फोर्थ जो है वो उसी के इक्विवेलेंट है, तो इसलिए यहां पर आपका आंसर होगा डी। इस तरीके से इन क्वेश्चंस को आपको करना है। इसमें फ्रेजल वर्ब्स की नॉलेज और फ्रेजल वर्ब्स को किस तरीके से अप्लाई करना है, इसको आपको चेक करना होता है। पर्टिकुलरली बैंक पीओ एग्जाम में ये बहुत फ्रिक्वेंटली पूछे जाते हैं इस तरह के क्वेश्चंस। अब हम देखते हैं second question, go over. Go over का अर्थ क्या है? गो ओवर का अर्थ है किसी चीज को पढ़ना, उसको एग्जामिन करना, ताकि आप उसके बेस पर कोई फाइनल डिसीजन ले सकें, ठीक है। Go over. The people of the building should have gone over the photo and address proof of the person before appointing him as security guard of the building. मतलब इस बिल्डिंग के लोगों को इस जो सिक्योरिटी गार्ड इसमें अपॉइंट किया है उसके फोटो और उसका एड्रेस प्रूफ की अच्छे तरीके से जांच पड़ताल कर लेनी चाहिए थी उसको अपॉइंट करने से पहले। तो इसमें गॉन ओवर का जो प्रयोग है वो सही है। ए आपका सही हो गया। You should go over the details, ये भी सही है सेंटेंस, डिटेल्स को हम गो ओवर करते हैं। She had to go over the market, नहीं नहीं ये गलत है क्योंकि मार्केट में जाने के लिए हम गो ओवर का प्रयोग नहीं करते। The product manager suggested that we should go over the competitors marketing strategy. Yes, marketing strategy को हम एग्जामिन कर सकते हैं।
तो इसमें थर्ड को छोड़ के फर्स्ट सेकेंड एंड फोर्थ आपके सही हैं, ठीक है। <clears throat> और फर्स्ट सेकेंड एंड, uh, एंड फोर्थ का जो ऑप्शन है वो है बी। तो इस तरीके से इन सेंटेंसेस को आपको करना होता है। बीफ अप, ये भी एक बहुत कॉमन फ्रेजल वर्ब है। बीफ अप इसका मतलब होता है जैसे, जैसे सिक्योरिटी कहीं पर इंटेंसिफाई की जाती है, सिक्योरिटी कहीं पर बढ़ाई जाती है तो उसको हम बीफ अप बोलते हैं। या किसी भी चीज़ को इंक्रीज करना, उसकी पावर को, उसकी इंटेंसिटी को बढ़ाना, उसको हम बीफ अप बोलते हैं। अब इसके सेंटेंस देखते हैं। The airline company has beefed up, सही है ये सेंटेंस, हैज के साथ बीफ्ड अप हम बोल सकते हैं। As per coach of the team, morning workout session is vital to beef up the performance. ठीक है, मॉर्निंग का जो वर्कआउट होता है वो जो आपकी जो परफॉर्मेंस होती है उसको बीफ अप कर देता है, तो ये भी सही है। In order to beef up her language skill she has to join the global centre of language, ये भी सही है। She requested me to beef up the report, report को आप ब्रीफ बीफ अप नहीं करते, रिपोर्ट को आप ब्रीफ करते हैं, ब्रीफिंग होती है रिपोर्ट की। ठीक है, तो फोर्थ सेंटेंस इसमें गलत है, ये सेंटेंस गलत है इसमें। फर्स्ट सेकंड और थर्ड ये सही है इसमें, फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड, ये इसका, इसका ऑप्शन हो जाएगा सी। ठीक है, ऐसे इनको करना है आपको। थिंक बैक, थिंक बैक मतलब, आ, आ, पहले जाना और सोचना, जो एंशियंट, जो पुराना टाइम है या जो पास्ट है आपका, उसके बारे में सोचना, think back. He was very much worried about his folder and files, but when he thought back on it, he recalled that he kept them in his office cupboard. ठीक है, वो बहुत चिंतित था कि उसने फाइल और फोल्डर कहाँ पर रख दिए थे, लेकिन जब उसने उसके बारे में सोचा तो उसको ध्यान आया कि अपने ऑफिस कबर्ड में उसको उसने रख दिया था। तो ये सेंटेंस तो सही है। We should think back to our advertising strategy, मतलब हमको अपनी एडवर्टाइजिंग स्ट्रेटजी को फिर से एक बार सोचना चाहिए। थिंक बैक का मतलब है रिकॉल करना एक्चुअली, ठीक है, थिंक बैक का मतलब है रिकॉल करना, तो यहाँ पर, अ, रिकॉल का प्रयोग यहाँ पर ये सही है इसका actually sentence. You should think back on the incident when you took loan, मतलब उस इंसिडेंट के बारे में आपको सोचना चाहिए जब आपने लोन लिया था, तो ये भी सही है। एक्चुअली क्या है कि आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगाना है, आपको जैसे ही लगता है ये सेंटेंस सही है, पूरा सेंटेंस पढ़ने की जरूरत नहीं है क्योंकि उसमें तो बहुत टाइम लगेगा, आपको केवल 40 सेकेंड में इस एक क्वेश्चन को सॉल्व करना है बैंकिंग एग्जाम में। If you want to think back before taking part in competition, देखिए इस सेंटेंस का मतलब क्या निकल रहा है, इस सेंटेंस का मतलब ये निकल रहा है कि कंपटीशन में बैठने से पहले यदि आप एक बार और सोचना चाहते हैं, ये इसका मतलब निकल रहा है। लेकिन यहाँ पर एक्चुअली थिंक अगेन होना चाहिए, यदि आप ये सेंस लाना चाहते हैं तो थिंक अगेन होना चाहिए, लेकिन इसमें लिखा है थिंक बैक, तो इसलिए फोर्थ सेंटेंस जो है ये गलत है। फर्स्ट सेकंड और थर्ड सेंटेंस इसमें आपके, इसमें फ्रेजल वर्ब का प्रयोग जो हुआ है वो सही हुआ है, तो यहां पर भी आपका आंसर होगा सी।
शोर अप, शोर अप का मतलब होता है किसी चीज़ को बढ़ा देना, ठीक है। तो इसका हम सेंटेंस पढ़ते हैं, the programme initiated by the state government will shore up the girls education. सही है, ये सही है, गर्ल्स एजुकेशन को बढ़ा देगा ये programme. My father has given the financial assistance of rupees 5 lakhs as he want to shore up my business. सही है। The company has decided to open 3 more customer service centre to shore up the its troubled image, अपनी ट्रबल्ड इमेज को सही करने के लिए, ये भी सही है। Recent trade agreement with Japan will shore up the domestic small scale, ये भी सही है, चारों सही हैं इसमें, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑल आर करेक्ट, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, होल्ड बैक मतलब किसी चीज को रोकना या किसी चीज को आगे नहीं बढ़ने देना या रिप्रेस करना, उसको हम बोलते हैं hold back. He tried to hold back his excitement, हाँ सही है ये सेंटेंस, उसने अपने एक्साइटमेंट को होल्ड बैक करने की कोशिश की। The teacher should pay attention to the factors that hold back the not only the bright student but the weak student also, ये भी सही है। He requested the driver to hold back the bag, नहीं ये गलत है, उसने ड्राइवर से रिक्वेस्ट किया कि वो उस बैग को होल्ड बैक करे, तो यहाँ पर बैक नहीं आया, केवल होल्ड होना चाहिए यहाँ पर, ठीक है। तो थर्ड आपका गलत है इसमें। The lower level of literacy and unemployment population have held back the town, मतलब लिटरेसी का जो लोअर लेवल है और अनएम्प्लॉयड, अ, जो एजुकेशन है उसने टाउन को हेल्ड बैक कर दिया है, मतलब टाउन की प्रोग्रेस को रोक दिया है। तो ये सेंटेंस सही है, इसमें फर्स्ट, सेकंड और फोर्थ जो सेंटेंस है वो आपके सही है। आंसर हो जाएगा आपका बी। पुट असाइड, किसी चीज को एक तरफ रख देना, किसी, किसी चीज को अलग निकाल के रख देना, ये टाइम और मनी दोनों के लिए यूज होता है पुट असाइड, ठीक है। तो both organisations have put aside their differences, हाँ डिफरेंसेस के लिए भी ये, ये यूज होता है, अपने मतभेदों को एक तरफ रख देना, उस सेंस में यूज होता है, तो ये सेंटेंस सही है यहाँ पर। Every month she puts rupees 500 aside, ये भी सही है। From his hectic schedule my father always try to put aside 10 minutes, ये भी सही है। प्लीज असाइड द टेबल, नहीं ये गलत है इसका सेंटेंस, असाइड नहीं बोलेंगे, यानी फर्स्ट, सेकंड और थर्ड ये सही है इसमें। ऑल एक्सेप्ट, uh, 4 ये हो जाएगा इसमें आंसर, ठीक है। गो इनटू का मतलब क्या है? गो इनटू का मतलब इन्वेस्टिगेट होता है, और किसी नए करियर में, करियर को हम चूज करते हैं, उसमें हम जाते हैं, उसको भी हम गो इनटू बोलते हैं। तो इसको देखते हैं सेंटेंसेस को। Although he had interest in drawing and designing building, but he had gone into defence services to fulfil his mother's dream, ये सही है। The investigating officer, uh, has got 2 mobile phones and one uh, one diary and he should go into these things to solve the case, ये सही है। When you did not know how to operate the machine you should have gone into the user guide, बिल्कुल सही है ये। Gone into the user guide, एक सेकंड इसको देखता हूँ मैं। They have gone into the market, नहीं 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 ये गलत है इसमें sentence. They should have gone into the, इस तरह से भी एक्चुअली बोल सकते हैं इसको, थोड़ा सा इनअप्रोप्रिएट सा लग रहा है ये। Have gone into the user guide, उसकी जांच पड़ताल करना या उसको पढ़ना, तो ये सेंटेंस भी सही है, अप्रोप्रिएट है। फर्स्ट सेकंड और थर्ड, इसका आंसर हो जाएगा आपका सी। अकाउंट फॉर मतलब किसी चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल होना, इसको देखते हैं। <coughs> Today he has been nominated for the post of account manager, but he joined the organization senior account executive and used to account for. Account for का मतलब होता है किसी चीज के लिए जवाब देना, किसी चीज के लिए जवाबदेह होना या किसी चीज को एक्सप्लेन करना, उसके रीजन को एक्सप्लेन करना। तो इस सेंटेंस में हम बता रहे हैं कि वो अकाउंट मैनेजर बनने से पहले अकाउंट एग्जीक्यूटिव था और उसको हर पेनी का जवाब देना होता था, तो ये सही है इसमें। These reports account for all the important aspects of the case, so please keep it safely. ये भी सही है इसमें। The commerce graduate account for, किसी टोटल का हम नंबर बताते हैं परसेंटेज कि इसमें इतना कंट्रीब्यूशन है। जैसे हम यहाँ पर बता रहे हैं कि कॉमर्स ग्रेजुएट, अ, जो है वो टोटल स्टाफ में 53% है, तो इस सेंस में भी हम अकाउंट फॉर बोल सकते हैं। These reports account for all the important aspect, ये भी सही है, फर्स्ट सेकेंड और थर्ड इसमें सही है। और her carelessness and ignorance account for her future failure, but she, she will have to mend her ways, तो ये भी सेंटेंस में सही है, ठीक है। तो ये वाला सेंटेंस ये और सारे ही इसमें सही हैं। The careless and ignorance account for her failure, एक सेकेंड इसको और देख लेते हैं, ठीक है। इसमें एक्चुअली ये सेंटेंस एक्चुअली थोड़ा सा पढ़ना, पढ़ना पड़ेगा। These reports account for all the important aspects of the case, so please keep it safely, ये सेंटेंस भी इसमें सही लग रहा है। तो first second third and fourth, हाँ इसमें ऑल आर करेक्ट ही होगा। ये सेंटेंस हम देखते हैं, the delay in completing the task can be attributed to their, क्या आएगा इसमें, इसको हम देखते हैं। The delay in completing the task देखिए, the delay in completing the task fully can be attributed to their punctuality. यदि आपने पंक्चुअलिटी के साथ काम किया है तो डिले नहीं हो सकता, ठीक है। The delay in completing the task fully can be attributed to their punctuality. यदि आप पंक्चुअल हैं तो काम में डिले क्यों होगा, इसलिए ये गलत हो जाएगा आपका, ठीक है। तो ये नहीं होगा इसमें। The delay in completing the task economically can be attributed to their rigidity, नहीं, इससे सेंस नहीं बन रहा है। देखिए, यदि आप इकोनॉमिकल हैं तो आप रिजिड नहीं हैं। इकोनॉमिकल होना अलग चीज़ है, रिजिडिटी अलग चीज़ है, ठीक है। रिलीजियसली स्ट्रिक्टनेस, केयरफुलनेस, परफेक्शन। देखिए यहाँ पर एक्चुअली ये वाला ऑप्शन सही लग रहा है इसमें। The delay in completing the task expeditiously, expeditiously मतलब जैसे एक्सपीडाइट हम बोलते हैं, एक्सपीडाइट मतलब तेजी से किसी काम को खत्म करना, जल्दी से किसी काम को खत्म करना, उसको हम बोलते हैं एक्सपीडाइट। तो expeditiously, the delay in completing the task expeditiously मतलब काम को जल्दी से खत्म करना, ठीक है। इसमें जो डिले हुआ है उसके लिए रिस्पॉन्सिबल कौन सी चीज है? उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है उनका आलस, उनकी लेथार्जी। तो इन दोनों सेंटेंस से एक लॉजिक भी बन रहा है और दोनों सेंटेंस, ये दोनों वर्ड सही भी हैं यहाँ पर। तो इसका आंसर होगा ये वाला, फर्स्ट वाला, ठीक है। सेकेंड सेंटेंस देखते हैं, the handwriting on the letter was very none could. इसका सेंस क्या निकल रहा है? इसका सेंस ये निकल रहा है कि जो लेटर पर जो हैंड राइटिंग थी वो बहुत बेकार थी, जिसको पढ़ नहीं सकते थे हम, इसलिए कोई पढ़ नहीं पाया। और जिस राइटिंग को आप पढ़ नहीं सकते उसको हम बोलते हैं इलेजिबल। लेजिबल नहीं है, इलेजिबल है, ठीक है। तो सेकंड इसका आंसर हो जाएगा। थर्ड देखते हैं, when the mob turned the police open fire. Open fire मतलब गोली चलाना। तो पुलिस गोली कब चलाती है? जब मॉब कैसी हो जाती है। और यहाँ पर एक मॉब को बताने वाला एक वर्ड चाहिए आपको, और यहाँ पर आपको सिचुएशन को बताने वाला एक वर्ड चाहिए। तो सिचुएशन कैसी हो सकती है? बर्निंग सिचुएशन नहीं हो सकती, अनटोवर्ड सिचुएशन नहीं हो सकती, ठीक है, डेवास्टेटिंग सिचुएशन नहीं हो सकती, एग्रावेट नहीं आएगा क्योंकि एग्रावेटिंग सिचुएशन आपको बोलना पड़ेगा। राइटिंग सिचुएशन हो सकती है, जैसे दंगे हो जाते हैं, ठीक है, तो राइटिंग यहाँ पर एकदम सही आ रहा है, और यहाँ पर हॉस्टाइल भी एकदम सही है। When the mob turn hostile, ठीक है, जब जब भीड़ जो है वो ज़्यादा क्रुद्ध हो गई, ज़्यादा हॉस्टाइल हो गई, ज़्यादा वायलेंट हो गई, वायलेंट भी यहाँ पर एक्चुअली सही वर्ड हो सकता है।
लेकिन हॉस्टाइल और राइटिंग यहाँ पर आपके सही ऑप्शन है और यही इसका सही आंसर यहाँ पर होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं how people would in a particular situation can not be with perfect accuracy. Perfect accuracy, देखिए यहाँ पर एक वर्ड आ रहा है, तो परफेक्ट एक्यूरेसी किस वर्ड के साथ जा सकता है? हम किस चीज़ में एक्यूरेट नहीं हो सकते? हम प्रिडिक्शन में एक्यूरेट नहीं हो सकते, ठीक है, हम कैलकुलेशन में एक्यूरेट हो सकते हैं, लेकिन हम प्रिडिक्शन में, प्रिडिक्शन मतलब किसी चीज़ को, किसी चीज़ को प्रिडिक्ट करना, किसी चीज़ को बताना कि ऐसा हो सकता है फ्यूचर में, तो यहाँ पर प्रिडिक्ट वर्ड ही सही रहेगा और यहाँ पर एक्चुअली बिहेव वर्ड सही रहेगा, क्योंकि पीपल किसी पर्टिकुलर सिचुएशन में बिहेव करते हैं। तो how people would behave in a particular situation can not be predicted with perfect accuracy, बिल्कुल सही। तो थर्ड इसमें आपका सही आंसर होगा। ये कुछ एरर के सेंटेंस हैं, इनको देखते हैं। It has been better to put your money in a bank than to keep it under your bed in a suitcase. देखिए इस सेंटेंस के थ्रू हम क्या बोल रहे हैं, ये सेंटेंस में बोला जा रहा है कि इट हैज बीन बेटर मतलब ऐसा अच्छा रहा है कि हम पैसे को बैंक में रखें बजाय इसके कि हम उसको बेड में रखें, सूटकेस में बंद करके। तो ऐसा रहा है ये कहना उतना अप्रोप्रिएट नहीं होगा। हम यहां पर बोल सकते हैं कि इट वुड बी बेटर, ऐसा अच्छा होगा कि यदि हम अपने पैसे को बैंक में रखें और उसको सूटकेस में ना रखें। तो इट हैज़ बीन बेटर की जगह इट वुड बी बेटर आप यहां पर बोल सकते हैं। तो ये जो सेंटेंस है इसमें ग्रामर की गलती नहीं है, एक फ्रेज की गलती है, ठीक है। तो इस तरह की जो एरर्स हैं ये बैंकिंग एग्जाम में काफ़ी पूछी जाती हैं। ये एक हैड और वुड हैव वाला सेंटेंस है, ठीक है। If you would have read the instructions carefully you would have, देखिए ये एक बहुत सिंपल सेंटेंस है, इसमें दो पार्ट होते हैं, ठीक है। ये कंडीशनल सेंटेंस है, एक होता है कंडीशन वाला पार्ट और एक होता है रिजल्ट वाला पार्ट। यदि आपने ऐसा नहीं किया होता तो ऐसा नहीं होता। तो एक होता है कंडीशन वाला पार्ट और एक होता है रिजल्ट वाला पार्ट, ठीक है। तो कंडीशन वाला जो पार्ट है वो हमेशा इफ के साथ उसमें हैड आता है। If you had read, if you had read the instructions carefully you would have answered the questions wrongly. इस तरीके से बनेगा। तो सेकंड वाला पार्ट जो है रिजल्ट पार्ट वो तो सही है इसमें, यहाँ पर इसमें हैड होना चाहिए, तो ए इसमें गलत गलत है, ए पार्ट इसका आंसर होगा। और यहाँ पर भी, यहाँ पर भी फर्स्ट आंसर होगा, यहाँ पर भी फर्स्ट आंसर होगा। यहाँ देखते हैं I can see through. See through का क्या मतलब है? सी थ्रू का मतलब है किसी के इरादे को भांप लेना, ठीक है, उसको बोलते हैं see through. I can see through her sudden friendliness, she want me to look over her dog while she is away. Actually इस सेंटेंस का मतलब यह है कि मैं उसकी जो सडन फ्रेंडलीनेस है, ठीक है, उसको मैं भांप सकता हूँ, उसको मैं जान सकता हूँ, क्योंकि वो चाहती है कि जब वो बाहर जाए तो मैं उसके डॉग की देखभाल करूँ।
तो ग्रामर के हिसाब से तो ये सेंटेंस सही है, लेकिन यहाँ पर ये फ्रेजल वर्ब इसमें गलत है। लुक ओवर नहीं होगा। लुक ओवर का मतलब तो किसी चीज़ को एग्जामिन करना होता है। लुक आफ्टर आप यहाँ पर बोल सकते हैं, लुक आफ्टर, ठीक है। तो ये थर्ड इसमें आपका आंसर हो जाएगा। देखिए ये कुछ नए पैटर्न के क्वेश्चन हैं जो बैंकिंग एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। तो इसमें इसको हम फ्रेज रिप्लेसमेंट बोलते हैं और इसमें जो बोल्ड पार्ट है उसको आपको ग्रामेटिकली करेक्ट करना है। The inexperienced trainee accidental turn off the light, मतलब जो इनएक्सपीरियंस ट्रेनी था उसने गलती से लाइट्स को टर्न ऑफ कर दिया। तो टर्न ऑफ क्या है? टर्न ऑफ एक फ्रेजल वर्ब है, मतलब अपने आप में एक वर्ब है और वर्ब को हम क्वालिफाई करते हैं एडवर्ब से। तो यहाँ पर एक्सीडेंटली होना चाहिए एक्चुअली, ठीक है, एक्सीडेंटली टर्न ऑफ। तो थर्ड इसमें आपका सही आंसर हो जाएगा। Attempts by both parties to reach for a consensus haven't succeeded. Consensus का मतलब होता है एक मत पर राजी हो जाना। दस लोग हैं तो दस लोगों का एक ही मत है, एक ही ओपिनियन है, उस पर राजी हो जाना, उसको हम बोलते हैं कंसेंसस। और लेकिन यहाँ पर आपको इसमें ये वाला जो फ्रेज है इसको आपको सही करना है, ठीक है। रीच के बाद हम प्रपोजिशन नहीं लगाते हैं, तो ये इसमें गलती है। तो यहाँ पर आपका आंसर होगा टू रीच, सेकंड इसमें आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं, children nowadays are watching too much television. Television एक नाउन है, नाउन से पहले हम टू मच लगा सकते हैं। एक होता है टू मच, एक होता है मच टू। मच टू को हम एडजेक्टिव से पहले लगाते हैं, मच टू हाई, ठीक है। तो टू मच नाउन से पहले यहाँ पर लगा हुआ है, तो ये सेंटेंस सही है, इसमें होगा नो करेक्शन रिक्वायर्ड। इस तरीके से इन सेंटेंसेस को आपको करना है। और ये है मेरे डिटेल्स, ये मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है, इंग्लिश एडवांटेज ग्रुप ये फेसबुक पर है, इसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चंस की आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही, अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Till then bye and have an awesome day. Thank you.